एालक्स कूर्टिसन सामने भाई ज़लो जल्दी से प्रोसेस ऑफ फेलाइज़्े सेटेक प्लेस निसेटन की जो प्रक्रीय वो कहां पे पूरी Suppose जो आपकी इनिसेशन की प्रेक्रिया फर्टिलाइजिसन का जो प्रोसेस है वो कहां पर पूरा होता है भाई फैलोपियन ट्यूब में देखिए इधर यहां से एग रिलीस होगा यहां से रिलीस होने के बाद यहां तक पहुंचेगा जैसा ही तब तक क्या होता है इस पर्म इस रूट से होते हुए आपका यहां तक पहुंच जाता है ठीक है ना तो यहां पर इस पर्म पहुंचने के बाद जो निसेशन का प्रोसेस है फर्टिलाइजिसन है वो कहां पर होता है फैलोपियन ट्यूब में यहां पर क्या हो जाता है फर्टिलाइजिसन ठीक है वाई किलियर है हां आगे बाड़ेंगे next question की तरह प्रेश और the following classification was based on atomic masses जब प्रिरेडिक्टेबल का classification हुआ तो atomic number और atomic mass के आधार पर आपका predictable दिया गया था या फिर कहें कि उनका वर्गी करण किया गया था उनको classify किया गया था ठीक है तो पहला टर्म क्या है atomic number atomic number की आधार पर और atomic masses की आधार पर ठीक है ना परमाणू क्रमांग की आधार पर और परमाणू द्रवमान के आधार पर atomic number का जो है वह किस ने दिया था आपका मुझले ने मुझले ने ठीक है और जो आपका atomic mass से वह किस ने दिया था मेंडिलीव ने परमाणू द्रवमान मेंडिलीव ने बताया था ठीक है तो अब यहां पर आप्शन देख लेंगे पहला आप्शन क्या है भाई ने डोवर्णियर न्यू लेंड सेंड मुझले तो अपन किसकी बात कर रहेये अटो मेंडिलीव ना पड़ेगा ना तो आपका पहली में तो मेंडिलीव है नहीं तो यह आप्शन तो आपका हो नहीं सकता दूसरे के option में देखेंगे लेकिन साथ-साथ क्या है मौजले भी और मौजले ने क्या दिया था atomic nobs Wiki आदर यानिकी प्रमानु क्रमांक तो ये option भी नहीं हो सकता तीसरा option में सिर्फ मैं और मौजले नहीं मतलब ये option हो सकता है चौत Fresh देखेंगे इसमें मौजले भी है मैंडलीब भी है मतलब यह चौथा उप्षन भी नहीं हो सकता है उससी दीसी बात है क्या हो जागा भाई आपका यह ती आप्षन यानिकी तीसरा उप्षन आपका इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ठीक है ना तीसरा option क्या हो जाएगा भाई, correct answer हो जाएगा क्यों, क्यों कि Mandeleev ने ही क्या दिया था आपका परमानु क्रमान का, sorry, परमानु द्रवमान पराधारत वर्गी करन किया था आपका, ठीक है ना? next question, to increase the corrosion resistance of steel, it is added, यानि कि steel के संचाराण परतिरोद को बढ़ाने के लिए, इस मैंसे जो धातु जोड़ी जाती है, वो कौन सी जोड़ी जाती है? क्या करने के लिए भाई, संचाराण का परतिरोद, संचाराण परतिरोद बढ़ाने के लिए, क्या जोड़ा जाता है इस मैं? steel में क्या जोड़ा जाता है भाई, प्रोमियम जोड़ा जाता है, यह ना? इस टील के साथ, क्या जोड़ते हैं? प्रोमियम अगर आपने जोड़ देते हैं, तो इनका क्या है? रजिस्टेंस बढ़ जाता है, रजिस्टेंस यानि की परतिरोद की छमता क्या हो जाती है? इनक्रीस हो जाती है, यानि की बढ़ जाती है, ठीक है भाई? क्या हो जाती है इनकी परतिरोद छमता बढ़ जाती है, रजिस्टेंस पावर इनकी बढ़ जाती है, ठीक है? नेक्स्ट कुश्चन देखेंगे भाई फटाफट एर्गोटिज्म डिसीस इन केटल इस है ना पसु में एर्गोटिज्म का जो रोग है वो किसके कारण होता है वह कवकों द्वारा होता है यानि कि भाई फंजाई कवकों की द्वारा गें बड़ें देखेंगे से वो हो जाता है किसके द्वारा फंगस की द्वारा फंजाई यानि कि कवकों की द्वारा आगे बढें देखिए next question which of the following is not a vertebrate organism इन मैंसे कौन सा vertebrate organism नहीं है अब vertebrate और invertebrate में आपको अंतर पता होना चाहिए vertebrate का मतलब क्या है जिसमें backbone हो क्या हो जिसमें backbone प्लब्ध हो या फिर उपस्तित हो यह नी कि वो ऐसे organism है जिसमें क्या हो भाई रीड की हड़ी पाई जाती हो ठीक है ना तो इस में फ्रॉग में भी रीड की हड़ी होती है फिस में भी रीड की हड़ी होती है और लिज़ाड में भी क्या होती है रीड की हड़ी होती है यह ना तो इसमें से अपन क्या देखना है जिसमें रीड की हड़ी ना पाई जाती हो तो आपके earthworm के चुबह आपका right option हो जाए है correct answer हो जाएगा क्यों क्योंकि इसम Tucson redC á 57 नहीं पाई जाती है आपके किस में अर्थ वाम में, केचुवे में आपकी रिड की हेड़ी नहीं पाई जाती है चीके बाई आगे बढ़ें हाँ बिल्कुल, चीके बाई लिजार्ड में भी होती है, स्नेक्स में भी होती है है ना आपके जो सांप होते हैं सर्फ होती है, उसमें भी क्या होती है बैक्बोन होती है, उसमें क्या होती है, बैक्बोन होती है बैक्बोन पाई जाती है उसमें फिक है ना नेक्स्ट कुश्चन देखेंगे बर्टिब्रेट्स एनिमल विट बैक्बोन्स invertebrates animal without backbones, ठीक है, देख भाई, next question, identify the part of the brain that controls the maintenance of posture, balance and equilibrium, मस्तिस्त के उस हिस्से की फहचान करें जो मुद्रा संतुलन और संतुलन की रखाव को नियंत्रित करता है, तो भाई, जहां पे भी बैलेंस की बात आ जाती है, जहां पे भी पोस्चर बैलेंस की बात आ जाती है, तो आपको पता होना चाहिए, क्या, कि वहां पे Cerebellum, Cerebellum, ही इसको maintain करता है, Cerebellum को क्या बोला जाता है, लिटल ब्रेन भी बोला जाता है, लिटल ब्रेन, यानि कि आपका छोटा दिमाग, आपने नाना पाटे करकी एक मूवी देखी होगी, जिसमें वो बात बात कहता है, किसी को भी जो भी उसको कोई पीछे ऐसे मार देता है, तो उसको बहुत गुस्ता आती है, और वो कहता भी है, कि पीछे नहीं मानने का, यहां पे मारने से इंसान की जान भी जा सकती है, क्योंकि वहां पे छोटा दिमाग होता है, पीछे क्या होता है भाई, छोटा दिमाग होता है, यानि कि लिटल ब्रेन होता है, तो वो किसकी बात कर रहा होता है, लिटल ब्रेन में, सेरी बिलम की, ठीक है, तो यहां पे आपका कौन सा है, हाँ, फोर्थ कौनसा option correct हो जाएगा भाई फोर्त option correct हो जाएगा ठीक है ना शेरी बेलम जो ही व्यक्ति एक इसमें एक दूसरे प्रकार का जो question पूछा जा सकता है वो ऐसे के जो व्यक्ति शराब पीते हैं जिनको drinking habits होती है तो उन व्यक्तियों का जो brain का part होता है वो कौन सा सबसे ज्यादा effect होता है मस्तिष्ट के कौन से हिस्से पर सबसे ज्यादा प्रभाव पड़ता है शराब पीने के कारण ठीक है तो आपने देखा होगा जो व्यक्ति जिनको drinking habits होती है जो पीए हुए होते वह चलने में यहां वहां लड़ खडाते हुए चल है ठीक है उनका balance एक समान नहीं रहता है balance बिगड़ा हुगा रहता है तो भाई क्या effect होता है उनका seri balm ठीक है कौन सा पार्ट सबसे ज्यादा affected होता है उसका seri balm है na seri balm और seri bram में confused नहीं होना है ठीक है seri balm जो होता है largest part of the brain है या आगे का हिस्सा होता है उसको क्या बोलते है seri bram ठीक है cerebral hemisphere इसमें दो hemisphere पाए जाती है किसमें seri bram में ठीक है लेकर यहाँ पे जो responsible है posture balance and equilibrium के लिए वो कौन सा पार्ट है seri balm पार्ट है पीछे वाला पार्ट है जिसको क्या बोलते है little brain बोलते है यानि की छोटा दिमाग का हिस्सा बोलते है ठीक है ना seri balm क्या करता हो coordinates, moment, control, posture, balance, fine motor movements and involved in motor learning ठीक है ना ठीक है यह तो किसकी बात कर रहे थी है पान यह पीछे वाला हिस्सा जो है यह seri balm की अब यह जो आगे वाला हिस्सा है जिसको क्या बोलते है seri bram क्या बोलते हैं इस आगे वाले हिस्से को seri bram जो याद करना किसी चीज को मतलब याद रखना या फिर कोई action reaction या फिर अपन कुछ सोचते है ना वो सब कौन सा हिस्से की वज़े से अपन seri bram काम करता है उस time पर ठीक है अपनको कुछ सोचना है या कुछ काम करना है वो सब maintenance ना thought process हो गई या फिर आपका कोई चीज याद रखना है वो सब किसमें आता है seri bram उनको maintain करके रखता है या फिर seri bram उसमें help करता है ठीक है आगे वड़े भाई next question की तरफ देखेंगे भाई what is the number of true ribs in human body फिक है मानाव शरीर में सच्ची पसलियों की संख्या कितनी होती है यह कौंसा कौंसेप्ट है अब सच्ची पसलिया true ribs है ना तो ribs अपने यहां पे और ऐसे cavity में कितनी होती है 24 होती है 24 रिप्स होती है पसलियों की संख्या कितनी हो ती 24 होती है यह नहीं की 12 प्यार से यह फिर कहले बारा जोड़ी ठीक है इन्ही 24 रिप्स में से कुछ होती है true ribs कुछ होती है false ribs कि अधार पर कहा जाता है तो जो यह आगे की तरह बोन होती है चेस्ट बोन होती है जो जिसको अपन क्या बोलते हैं इस्टर्णम जिसको क्या बोलते हैं अपन इस्टर्णम ठीक है तो जो पसलिया जो रिप्स इस्टर्णम से डारेक्टली यानि की सीधे सीधे अटैच होती है सीधे सीधे जुड़ी होती है उनको क्या बोलते हैं अपन प्रू रिप्स बोलते हैं ठीक है तो ऐसी कितनी रिप्स होती है 14 रिप्स होती है जो की डारेक्टली इस्टर्णम से आके जुड़ी होती है पीछे की तरह यह पसलिया आपकी बैक बोन से यानि की रीड की हड़ी से जुड़ी हुई होती हैं, ठीक है, आगे की तरह जो हड्याँ directly, यानि कि सीधे तौर पर आपकी ये chest bone, यानि कि sternum bone से जुड़ी हुई होती हैं, जिन पसलियों को, उन्हीं पसलियों को आप क्या कहते हैं, सची पसलियां या फिर true रिब्स कहते हैं ठीक है कितनी होती है 14 होती है ठीक है तो इसमें आपका 40 यह option आपका correct हो जाएगा ठीक है टोटल नमबर आप रिब्स पूछेंगे तो कितनी होती है 24 पसलिया होती है 12 जोड़े ठीक है ना आप देख लेंगे यहां पर आपको दिखाई दे रहा हूँ ठीक है अब आप यहां पर देखेंगे यह आपकी जो बोन है ना यह वाली इसको क्या बोलते हैं आप इस्टेरम बोलते हैं ठीक है इससों क्या बोलते है इस्टेरम अब डारेक्टली यह रिप्स आपको दिखाई दे रही हुए इससे इस्ट डारेक्टली जुड़ी हुई है पुरिः ना तो सहां ये ये रिफ डारेक्टली जूड़ी होते अब डॉट मंब गुर्णों कितनी एक दो टीन चार पांक छे साथ जुड़ी हुई है साथ इस तरफ से भी जुड़ी हुई है ये सब फिर ना तो साथ प्लस साथ कितनी हो गई आपकी 14 हो गई कि नहीं हो गई देख लो भाई 14 अपना क्या दिया था अपने correct option 14 दिया था ठीक है ना तो बाकी की जो बची हुई पसलियां है आप देख पा रहे होंगे वो directly हड़ी से ना जुड़ी हो करके ये last वाली जो ये है ना last वाली पसली उसी से आके जुड़ी है ये वाली ये ये सब ठीक है उसी स आके क्या हुआ है last वाली पसली से जुड़ी हुई है इसी लिए इन सब को क्या कहा जाता है पॉल्स रिव या फिर floating ribs या कहा जाता है भाई floating ribs कहा जाता है ठीक है ना तो floating ribs की संख्या की अगर आपन बात करें तो कितनी होती है भाई चौबेस टोटल होती है घटा दो आपनी कितनी 14 घटा दो कितनी बची भाई दस बची ठीक है ना हाँ क्लियर है क्लियर है भाई कि आगे बढ़ें नेक्स्ट क्वेशन दस आर डिवाइड आफ रेस्पाइरेटरी एक्सकुरिटरी एंड सर्कुलेटरी ओर्गन्स ठीक है ना भाई स्वासन उत्सर्जन और संचार अंगों से रहे त्या है इस मैं से स्पंज किस केटेगरी को बलाओं करता है पौरीफेरा पौरीफेरा को बलाओं करता है क्या इस पंज इसमें क्या होता है holes होती है छोटे छोटे से छेत पाई जाती है पूरी body में sponge में क्या होता है छोटे छोटे से holes पाई जाती है छोटे छोटे से छेत पाई जाती है उनी के बीच से पानी निकलता रहता है गुजरता रहता है ना तो इसमें blood होता है blood नहीं पाय जाता है ना ही इसमें कोई organs पाय जाते हैं ठीक है इसमें कुछ नहीं पाय जाता है पानी के थुरू ही जो भी खाना पीना इनको लगता है वो पानी के थुरू ही जाता रहता है और उसी पानी में dissolve रहती है क्या oxygen तो वो respiration में breathing में भी help करती है ठीक है diffusion के through in का breathing system स्वासन तंत्र भी काम करता रहता है या फिर चलता रहता है ठीक है न इसका correct option क्या हो जाएगा आपका sponge ठीक है